नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है। This is Chandramouli in front of you and we are meeting in Mad Over Maps. इस माध्यम से हमने आपको काफी चीजें दिखाई हैं। भ्रमण कर रहे थे हम लोग, देश देशांतर, लेक्स, रिवर्स, सारी चीजें हमने देखा। अभी फिलहाल हमारा जो पूरा मकसद टिका हुआ है वो है कन्वेंशंस पे। एक बार सारे कन्वेंशंस हम कर लेंगे तो हमारे दिमाग में उसका लोकेशन, उसकी अहमता क्या है, वो किस लिए अहम है, ये सब पता चल जाएगा। आइए, आप सभी का स्वागत है और जल्दी से आप सबको कुछ सूचना दे देते हैं। I would want you to save your photographs और उसके पीछे लिख लीजिएगा अपना डिजायरस पोस्ट और उस फोटोग्राफ को संभाल के रखिएगा क्योंकि शायद हम लोग को जरूरत पड़ने वाली है आपके एफर्ट्स के बदौलत। Educators are trying to give you best of the things here. CSE assure का मतलब है कि अगर आप दो साल का या उसके ऊपर का Subscription लेते हैं, जिनको पच्चीस छब्बीस में टर्म देना है, चौबीस में देना है, आपको वन ईयर एक्सटेंशन मिलेगा। मतलब टोटल तीन साल के लिए आप हमारे साथ रहेंगे and will be there with you. UPSC CSE test series भी हमने लॉन्च कर लिया जिसमें आपका मेंस और ऑप्शनल टेस्ट सीरीज भी है। CMC कोड का आप इस्तेमाल करके इसका भी लाभ ले सकते हैं। ये दो चीजें आप देखते होंगे, प्लस और आइकॉनिक Subscription. प्लस में आपको सारे सेशंस मिलते हैं, स्टैंडर्ड कंटेंट मिलता है, खूब सारा मटेरियल आपको इसमें मिलता है। और यहाँ पे आप आइकॉनिक देखेंगे जिसमें आपको डेडिकेटेड मेंटरिंग मिलेगी, आंसर राइटिंग सेशंस मिलेंगे, काफी चीजें यहाँ बढ़ के मिलती हैं। इन दोनों का ही आप लाभ ले सकते हैं और CMC कोड इस्तेमाल करके आप एनरोल कर सकते हैं। I have three people to take in for this month, from this month. तो जो भी तीन लोग उत्साहित हैं लेने में admission and my mentorship, you can register using plus और आइकॉनिक। हम आपके साथ दोनों में ही रहेंगे। और अभी कॉम्बो का एक बहुत अच्छा ऑफर चल रहा है और आज लास्ट डे है उसका, अभी हम आपको बता देंगे उसके बारे में भी। सिर्फ अगर ऑप्शन लेना है तो आपके पास वो भी ऑप्शन है लेने का। इन सबको आप ले सकते हैं। I must tell you at zero percent EMI, मतलब आप आराम से अपना बारह महीने, पंद्रह महीने, अठारह महीने का ईएमआई बना लीजिए और आप ले सकते हैं। Why Unacademy, widest choice, standard material, standard content, great app, great app learning, और ऑनलाइन कहीं भी बैठ के आप इसको बढ़िया से पढ़ सकते हैं। आइए आगे चलते हैं। और ये टेलीग्राम चैनल है, आप सभी ज्वाइन तो कर चुके होंगे, एक बार फिर से देख लीजिएगा। I would want you to join this so that we can be in touch. Good afternoon, जय हिंद, सभी का स्वागत है। आइए शुरुआत करते हैं आज के session की और एक बहुत पॉजिटिव बात कर ले स्टार्टिंग में ही, जिसको हमने शायद पहले भी कभी बोला होगा। विद्या ददाति विनयम विनयाद्याति पात्रताम, पात्रताम धनम आपनोति धनार्धमम ततः सुखम। विद्या से विनय आता है, डिसेंसी आती है। इस डिसेंसी से आपका एक कैरेक्टर बिल्ड होता है, इस कैरेक्टर से आप चीजों को कमाते हैं और यही कमाने में जब आप कमाएंगे तभी आप उसको यूज करते हैं धर्म में या फिर अपनी चीजों को और अच्छा करने के लिए। Education is the first step and through that I begin today session. सभी का स्वागत है, जय हिंद। आइए, और आज का जो टाइटल है वो है ottawa declaration. काफी महत्वपूर्ण है मेंस के लिए भी, prelims के लिए भी, इसलिए बहुत गौर से देखिएगा कि आखिर ottawa declaration है क्या। ottawa declaration मतलब एक डिक्लेरेशन हुआ होगा ottawa में, तो मैप भी देखना है। आइए देखते हैं। एक आर्कटिक काउंसिल आप बहुत बार सुनते होंगे, आर्कटिक काउंसिल, ottawa declaration के थ्रू एक आर्कटिक काउंसिल बनाया गया। काउंसिल का मतलब group of countries that will be warranted to take some decision for Arctic. तो एक आर्कटिक काउंसिल निकल के आया जो कि लीडिंग इंटरगवर्नमेंटल, मतलब सारी गवर्नमेंट जो भी होंगी इसमें वो सारी गवर्नमेंट बिल के कंसेंसस बनाएँगी और डिसीजन लेंगी for promoting cooperation, coordination and interaction among the Arctic states. अब कौन है आर्कटिक स्टेट्स, आज हम देखेंगे। सिर्फ आर्कटिक स्टेट्स ही नहीं, परंतु Arctic indigenous communities also. Arctic region में आपके कुछ इंडिजिनस कम्युनिटीज भी रहती हैं जो वहीं की नेटिव हैं। जैसे कि आपके अंडमान एंड निकोबार में कुछ नेटिव लोग हैं, वैसे आर्कटिक में भी कुछ नेटिव लोग रहते हैं जिनको इस काउंसिल में योगदान देने के लिए पूरा हक है, उनका इसमें से है। And other Arctic inhabitants on common Arctic issues, in particular on issues of sustainable development and environmental protection in the Arctic. लगभग एक कवायद चालू हो रही है और आप समझेंगे इसका मेन मुद्दा है कि आर्कटिक और अंटार्कटिका दोनों पिघल रहे हैं। इनके पिघलने का जो पीछे का कॉज है, that is global warming. Because of global warming these are, these are getting melted away, and the people who live there, the fauna, the flora that lives there, they are all threatened. Once it melts down, you just cannot imagine what all problems we are going to face. अभी उस पे भी डिस्कशन करेंगे। आइए, आ, शुभनी जी का कहना है, हाँ बिल्कुल आया था। देखिए ये सब क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इसलिए भी हैं क्योंकि डायरेक्ट हिट वाले क्वेश्चन है। ये अगर आप इसका एक बार सारभूत देख ले तो आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं। गुड आफ्टरनून फिर से। Eight countries which are circumpolar. आप अपने अर्थ को देखेंगे, ये अर्थ है हमारा, ये पोल है और एक साउथ पोल एक north pole. North pole Arctic, circumpolar मतलब इसको घूमते हुए, सरकमवेंट करते हुए जितनी कंट्रीज हैं वो सब इसमें आ सकती हैं। कौन कौन सी हैं ये याद रखना है, ये भी प्रश्न आया हुआ है। The eight circumpolar countries as member states and is mandated to protect the Arctic environment and promote the economies and social and cultural well-being of the indigenous people. In indigenous people को बचाने की कवायद है। आप इंडिजिनस पीपल का से रखेंगे, उनको प्रोटेक्ट करेंगे और उनकी जो भी चीजें हैं आप उनको महफूज रखने की कोशिश करेंगे। So it's for the conservation of the Arctic and for the conservation of the habitats of such people who live in the Arctic area. हम और आप नहीं सोच सकते वहाँ रहने का, पर जो रह रहा है उसको हमें डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए, इसलिए ये डिक्लेरेशन आया। क्लियर है? आइए, Whose organizations are permanent participants in the council. आइए देखते हैं सब चीजें हम लोग। आर्कटिक काउंसिल का एक सेक्रेटेरिएट भी बना 2013 में जाके, ये ट्रॉम्सो में है, नॉर्वे। अभी देखेंगे इसके ऊपर भी। Ottawa Declaration डिक्लेयर्स, गौर से देखिएगा नाम और देखते हैं कितना जल्दी किसको याद होता है। Declares Canada, the kingdom of Denmark, Finland, Iceland, Norway, Russian Federation, Sweden and United States of America as member of the Arctic Council. अब आप थोड़ा सा आराम से सोचिएगा कुछ देर के लिए कि क्या-क्या प्रश्न बनेगा prelims पे। हमने Ottawa Declaration तो देख लिया, अब Ottawa Declaration पे क्या-क्या क्वेश्चन बनेगा अब हमें देखना है। पहली चीज तो तय है कि वहां के लोगों को, वहां के इनहैबिटेंट्स को बचाने के लिए सब चीजें आई हैं। कैसे करना है आइए देखते हैं। आपके सामने एक मैप खुल के आ चुका है और हम आपसे बस इतना जानना चाहेंगे कि आपको क्या पता है ottawa कहां है? क्या आपको पता है ottawa कहां है? Anyone, do you know where is Ottawa? क्या किसी को भी याद है कि ottawa कहां है? अगर है तो बता दें। Where do you think Ottawa is? Europe कितने लोग बोलेंगे? यूरोप, यूरोप कनाडा में है। अरे कनाडा का तो कैपिटल क्या है बताइए जरा, कनाडा का कैपिटल बताइए जरा। Where, where is this Canada's capital? That is perhaps Ottawa. कुछ ही दिन पहले जब हमने मॉन्ट्रियल देखा था तो ottawa भी बाजू में था। आइए देखते हैं कहां था। ये है आपका ottawa, ये कनाडा है, नीचे यूएस है, नीचे मेक्सिको है, ये कनाडा है, ये ottawa है। और थोड़ा इसको डीप जाके देखते हैं कि आखिर कहां बसा हुआ है, तो देख सकते हैं आपके सुपर ग्रेट लेक्स जो कि यहां बनी हुई है। आप लेक ईरी, लेक ओंटारियो, और लेक ओंटारियो से निकलती है सेंट लॉरेंस रिवर। आप आगे बढ़ रहे थे, बह रहे थे, आप पहुंचे मॉन्ट्रियल। आप कहां पहुंचे? मॉन्ट्रियल। मॉन्ट्रियल पे आपने देखा कि इधर से भी एक नदी आ रही है, वो कौन सी है? Ottawa रिवर। Ottawa रिवर भी इधर से आके जुड़ रही है। इसी पे थोड़ा सा और अंदर तक बहेंगे तो आप ottawa पे पहुंच जाएंगे। तो ये Ottawa रिवर पे है आपका ottawa. ये लोग प्रश्न पूछेंगे और आपको कंफ्यूज करेंगे कि सेंट लॉरेंस रिवर पे है ottawa, ये पूछ सकते हैं। और चूंकि हमने इतना गंभीरता से देखा ही नहीं होगा ना हमें दिखाया जाएगा, तो शायद हम गलत कर देंगे। But they are asking such questions of river, national park, which place is associated with that river. Saint Lawrence अगर आया तो Montreal, Ottawa river, Ottawa, Ottawa को कंफ्यूज करेंगे वो सेंट लॉरेंस रिवर से। अभी आप याद रखिएगा, towards the west of Montreal I have Ottawa, towards the west of Montreal I have Ottawa.
चलिए इतना याद हो गया तो आइए और देखते हैं। आपके सामने फिर से एक मैप है, आइए इसको गौर से देखिएगा। आप देख सकते हैं ये ottawa है, ये आपका क्यूबेक है और ये आपका मॉन्ट्रियल है। I think हम लोगों ने देख रखा है। सेंट लॉरेंस रिवर आपका गल्फ ऑफ यहां चली गई लॉरेंस में। This is Atlantic Ocean, this is Newfoundland, Newfoundland, this is Newfoundland, ये आपका हडसन बे है। इतना क्लियर हो गया आपके दिमाग में। अब अगला प्रश्न है कि आर्कटिक काउंसिल बना है आर्कटिक के लिए, तो हमारे जब हम ज्योग्राफी पढ़ते हैं तो हम कुछ बड़े-बड़े लैटिट्यूड्स भी पढ़ते हैं, Tropic of Cancer, Capricorn, equator, Arctic Circle, Antarctic Circle, ये सब हम पढ़ते हैं। अब आपको एक चीज बतानी है हमें, और वो है ये कि आर्कटिक सर्कल तो जरूर ottawa से निकलता होगा, क्योंकि ottawa declaration इसीलिए आया है। आपको क्या लगता है कि क्या आर्कटिक सर्कल मेरा ottawa से निकलता होगा, तभी तो आर्कटिक काउंसिल वहां बना? क्या लगता है? एम आई राइट और it's not correct? Arctic Circle, देखिए आर्कटिक की बात कर रहे हैं तो हमें आर्कटिक सर्कल ढूंढना पड़ेगा। आर्कटिक सर्कल मतलब 66 and half degree north. जरूर ये ottawa से निकलता होगा। आपका क्या कहना है? दीपक जी का कहना है यस, वो ottawa से निकलता होगा। अच्छा, उन्होंने हटा दिया मैसेज। सुनीता जी का कहना है नो, विजय जी का कहना है नो। और बताएं, और भी कोई बताएं। अंकिता जी भी नो पे आ चुकी हैं। कनाडा के नॉर्थ से निकलता है। बहुत बढ़िया, चीजों को दिमाग में इस कदर बैठाए रखिए कि आपको दिक्कत ना हो। कनाडा को गौर से देखिए, इस पूरे कनाडा, ये पूरा कनाडा है आपका, इस पूरे कनाडा के एकदम साउथ ईस्ट में है ottawa. इस पूरे कनाडा के, इस पूरे कनाडा के साउथ ईस्ट में है ottawa. यूएस के पास में है ottawa, पर आर्कटिक सर्कल यहां से पास नहीं करता। आर्कटिक सर्कल करता है तो नॉर्थ से, north of Canada, north of Canada, इसलिए आर्कटिक सर्कल इससे पास नहीं करता है, वो ऊपर से जा रहा है। अभी बहुत नीचे लैटिट्यूड है ये, हमारा बहुत ऊपर है 66 and half degree north, ये ऊपर से पास करता है, but it passes through Canada, it will have to pass through Canada. साफ तरीके से आप देख सकते हैं, पर ऊपर ऊपर से, ऊपर ऊपर से। क्लियर है? तो वो लोग आपको कंफ्यूज करेंगे कि ottawa और near by Ottawa we have the Arctic Circle, या आप पूछ लेंगे न्यू फाउंड लैंड के आसपास है आर्कटिक सर्कल। अरे न्यू फाउंड लैंड भी ये रहा, ये आपका ottawa है, न्यू फाउंड लैंड ये रहा, अभी भी आर्कटिक सर्कल ऊपर है। तो न्यू फाउंड लैंड, ये देखिए छोटा सा आइलैंड आपको दिख रहा होगा, ये न्यू फाउंड लैंड है, इससे भी पास नहीं करता आर्कटिक सर्कल। और समझिए, और आगे चलते हैं, और आगे चलते हैं।
अब आगे चल के एक और आपको लोकेशन दिखाना था, वो था जो सेक्रेटेरिएट बना हुआ है वो है ट्रॉम्सो, नॉर्वे। ट्रॉम्सो नॉर्वे, आप देख सकते हैं ट्रॉम्सो ये है नॉर्वे, दिस इज नॉर्वे, ये है नॉर्वे। नॉर्वे में आप देख सकते हैं बना हुआ है। नॉर्वे के ठीक नीचे आपको दिख जाएगा स्वीडन है और उधर आपका फिनलैंड है। So this is Norway, Sweden, Finland, Norway, Sweden, Finland, Scandinavian countries. ये नॉर्वे का एकदम टॉप पे देखिए ट्रॉम्सो दिख जाएगा। नॉर्वे की कैपिटल ओस्लो, ओस्लो आपको यहां दिख जाएगी, ये रही ओस्लो। स्वीडन आपका ये रहा, नॉर्वे के ठीक आपका ईस्ट में देखेंगे थोड़ा सा नीचे अगर वर्ल्ड, ये देखिए ये नॉर्वे है, ये स्वीडन है, ये Finland, Norway Sweden Finland, Norway Sweden Finland. Norway के यहां पे देखेंगे ट्रॉम्सो आपको दिख जाएगा, दिस इज ट्रॉम्सो। अब आप देख सकते हैं आर्कटिक सर्कल कहां से पास कर रहा है। अब अगला प्रश्न ये है, गौर से देखिएगा आप सब लोग, I want you to see this now. आइए गौर से देखिएगा, ये आर्कटिक सर्कल है जो ब्लू लाइन से हमने दिखाया है, ये आर्कटिक सर्कल है, दिस इज आर्कटिक सर्कल। आप खुद अपने दिमाग से सोचिए कहां कहां से पास कर रहा है। लेट्स स्टार्ट फ्रॉम रशिया। ये रशिया के एकदम नॉर्थ भाग से निकल रहा है, देखिएगा रशिया के नॉर्थ भाग से निकला। We went to Alaska, Alaska is the territory of USA, तो अलास्का से भी पास किया। मतलब अगर प्रश्न आए कि यूएसए से करता है तो इस वजह से करता है क्योंकि अलास्का से कर रहा है। तो अलास्का से निकला, घुस गया कनाडा में, दिस इज कनाडा, यहां भी चला। और आगे बढ़िए, Greenland, territory of Denmark cross किया, आइसलैंड, और आगे चलिए आइसलैंड क्रॉस किया, Norway, Sweden, Finland, Norway, Sweden, Finland के लगभग आप देख सकते हैं टॉप टॉप से ये लगभग नॉर्थ नॉर्थ से निकल गया। And hence these are the 8 countries that are included in the Arctic Council, namely Russia, US, Canada 3, Greenland 4, Iceland 5, Norway, Sweden, Finland 3, 5 plus 3, 8, the 8 countries of your Arctic Circle and that are included in Arctic Council. ये है आपका आर्कटिक सर्कल। ये याद रखना बहुत जरूरी है क्योंकि ये प्रश्न पीटी का एकदम साफ prelims का क्वेश्चन आएगा। और भी हम लोग देखते रहेंगे चीजों को, आइए आगे चलते हैं। ओके, सो ऑब्जर्वर स्टेटस की बात करते हैं। अभी इसमें 8 परमानेंट मेंबर तो हैं, but they also make some observers. Observer का वोटिंग राइट नहीं होता है, आप देख सकते हैं observers have no voting rights in the council, but they could come, they could discuss lot of things. For example, they would come and talk about कि क्या वहां पे क्लाइमेट चेंज हो रहा है, आपको ऐसा पॉलिसी नहीं करना चाहिए, तो वो ऑब्जर्वर हैं, वो लोग देखते रहेंगे, बोलते रहेंगे, हालांकि वोट नहीं कर सकते। So these are the observer states in your Arctic Council. Germany, Netherlands अब याद रखने की जरूरत नहीं, आपको बस इतना देखना है इंडिया है कि नहीं है।
Yes, India is has got an observer status. अभी हाल ही में शायद 2019-20 में भी फिर से इसको रीइलेक्ट किया गया था। ये ऑब्जर्वर स्टेटस है इंडिया के पास और चाइना के पास भी है, इन दोनों के पास ही है। We are observers. The 13 non-Arctic states have observer status that includes India and China. India and China के पास है ऑब्जर्वर स्टेटस। ये बात आपको याद रखना है। अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर क्या करना है, इंडिया इतना इंटरेस्टेड क्यों है। यह प्रश्न आया था मेंस में, why any country is interested, does it pass through capital of any country? नहीं नहीं, कैपिटल से पास नहीं करेगा, कैपिटल से पास नहीं करेगा निशु जी, आप आराम से देखेंगे ना, कैपिटल से पास नहीं करेगा, क्योंकि प्रॉब्लम क्या है ना, कैपिटल आपका सब नीचे की तरफ होगा, इन सबका कैपिटल नीचे की तरफ है, किसी का भी कैपिटल देख लीजिए नीचे की तरफ होगा, इसमें नहीं होगा। आइए, why are we interested in, why are we interested in Arctic? That was the question that came. हम आर्कटिक में इसलिए इंटरेस्टेड है क्योंकि आर्कटिक में हमें लगता है कि कुछ चीजें बदल रही हैं और हमें संभालनी पड़ेंगी। For example, for example, for example, आइए, इंडिया ने भी लॉन्च किया हुआ है अपना first scientific expedition to the Arctic Ocean 2007 and opened a research base named Himadri. देखिए हिमाद्री हमने खोला है, वो यहां पे है, इस एरिया में है, ये स्वीडन का ही पार्ट है, ये स्वीडन का ही पार्ट माना, सॉरी ये नॉर्वे का पार्ट माना जाता है। This is Norway part, yes, the Svalbard Norway part है ये। ये छोटा सा एक आइलैंड है जो नॉर्वे के एकदम नॉर्थ में आपको दिखेगा, नॉर्वे के नॉर्थ में दिखेगा, यहीं पे हमारा हिमाद्री है। We have got our Himadri as a research station in Norway's Svalbard area, the Svalbard area. Norway का स्वालबार्ड एरिया में हमारा हिमाद्री रिसर्च स्टेशन है और बहुत बड़ा ऐसा आप देखेंगे कभी इमेज उसकी, हट टाइप्स बने रहते हैं, एक एरियल निकला रहेगा ऊपर से, वहीं बैठ के रिसर्च करते हैं हम लोग, पढ़ते हैं। क्वेश्चन है why, why are we interested, why are we interested in our Arctic region? The first and the foremost thing is teleconnection. Teleconnection का मतलब जो लोग ज्योग्राफी पढ़े वो समझ पाएंगे। आपको छोटा सा उदाहरण देते हैं। When a butterfly flaps its wings in Amazon, it rains in India. गौर से सुनिएगा। When a butterfly flaps its wings in Amazon, it rains in India. मतलब इस पूरे क्लाइमेट की, इस पूरे एटमॉस्फेयर की हर चीज इस तरह से जुड़ी हुई है, वो ताना बाना इतना ज्यादा जुड़ा हुआ है कि कहीं कुछ छोटा सा चेंज हो वो आपके इंडिया पे भी रिफ्लेक्ट करेगा, हमारे यहां कुछ चेंज हो तो उनके यहां रिफ्लेक्ट करेगा। This is teleconnection. Thousands of kilometre दूर पे अगर कुछ हो रहा है तो वो आपको इंपैक्ट करेगा। मतलब अगर आर्कटिक मेल्ट होगा तो उसका इंपैक्ट आप पे भी पड़ेगा। इन द सेंस हो सकता है मानसून खराब हो जाए, हो सकता है ठंड बढ़ने लगे, हो सकता है गर्मी बढ़ने लगे, कुछ भी हो सकता है। That is teleconnection.
Any event taking any place in this earth, on this earth, will have its repercussion throughout the earth, teleconnection. और ये टेलीकनेक्शन को पढ़ने के लिए हमने कोशिश की कि हम अपना स्टेशन रखें। ये सबसे पहला हमारा रीजन है। दूसरा है to characterize the sea ice in the Arctic using satellite data to estimate the effect of global warming in a northern polar region. हम आइस मेल्टिंग देखना चाहते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से कितना हो रही है, क्योंकि हमारे पास the third pole of this earth है। आप भले ही आर्कटिक अंटार्कटिक को बेहतरीन तरीके से जानते हैं ग्लेशियर के मामले में, पर आप हमारे हिमालय को देख के समझ सकते हैं कि क्या ये थर्ड पोल नहीं हो सकता। ये ग्लेशियर है तो अगर आपके यहाँ मेल्टिंग हो रही है तो we want to study how it is impacting your place and hence we can be ready for our Himalayas when it the time is there. Third, to conduct research on the dynamics and mass budget of Arctic glaciers, focusing on the effect of glacier on sea level change. Glaciers का इंपैक्ट हम देखना चाहते हैं सी लेवल चेंज पे। देखिए हम बड़ा अभी अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं, अभी हम कमर्शियल बातें कर नहीं रहे, तो we are only seeing that कि कब कहां क्या फायदा हो रहा है। मेल्टिंग से मानसून पे रिलेशन हम देखना चाहते हैं, क्लाइमेट चेंज का रिलेशन ग्लेशियर पे देखना चाहते हैं। To carry out a comprehensive assessment of the flora and the fauna of the Arctic and the response to the anthropogenic activities. कि एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज जो हो रही हैं इसकी वजह से फ्लोरा और जो, जो फ्लोरा और फौना है वो कैसे चेंज हो रहा है, हम इसको पढ़ना चाहते हैं ताकि हम अपने हिमालय के लिए भी तैयार रह सके। और जो अगली महत्वपूर्ण चीज है वो है ये कि जब आइस मेल्ट होगा आर्कटिक का तो एक भयावह स्थिति बनेगी। वो भयावह स्थिति क्या है समझिए अब। When the ice would melt, your trapped gases, whatever is trapped within these layers of ice, it will all be released into the atmosphere. It is said that they have a repository of methane. It is said that such gases would be released into the atmosphere that is going to increase the global warming and the greenhouse capacity plus the addition of greenhouse gases into the atmosphere. ये सब होगा अगर आपकी ये मेल्ट हो चुकी तो, अगर हो जाएंगी तो। तो इस बात को आपको ध्यान देना होगा कि आपके पास नेचुरल गैस कमर्शियल एक्सप्लोरेशन के लिए तो चाहिए हमें, परंतु अगर वो मेल्ट हो गया तो सब निकल जाएगा और ये सब आपके एटमॉस्फेयर में घूमेगा, हीट बजट चेंज हो जाएगा and India should be worried about this. पांचवा point, we are known for our patience. जैसे ही चाइना को पता चला कि आर्कटिक ओशन पे सब कब्जा करने पहुंच रहे हैं, चाइना ने एकदम विशाल काय थ्रेशर बनाया। थ्रेशर क्यों बनाया? इन्होंने देखा कि जब तक बर्फ पिघलेगी मैं वेट नहीं कर सकता, चलो आज ही चल के बर्फ तोड़ दो। इन्होंने थ्रेशर्स बनाए और जाके पूरा बर्फ तोड़ने लगे, रास्ता बनाने लगे। ये क्यों रास्ता बनाने लगे ये लोग? ये रास्ता इसलिए बनाने लगे क्योंकि आज तक चाइना को यूरोप पहुंचने के लिए इंडियन ओशन। इंडिया से डर तो लगेगा चाइना को, इंडियन ओशन पार करेंगे, कहीं ना कहीं अफ्रीका के पास पहुंचेंगे, वहां पायरेसी हो रही है, या तो पूरा घूम के नीचे से साउथ अफ्रीका से घूम के फिर ऊपर तक जाएंगे। चाइना किसे बर्दाश्त नहीं हो सकता, पेशेंस नहीं है चाइना की। चाइना बोला इतना टाइम नहीं है हमारे पास, बर्फ पिघल रही है, चलो चले। अपना थ्रेशर भेजा और बर्फ को काटने लगा और रास्ता बनाने लगा, the Arctic passageway. This Arctic passageway will be a step towards connectivity for China and Europe. और इसके लिए हम लोगों ने काफी चीज देखी और बोली you should not do this, क्योंकि आप अपने कमर्शियल की वजह से पूरा क्लाइमेट खराब कर रहे हैं। तो हमारा मौजूदगी इसलिए भी जरूरी है क्योंकि ये सिर्फ एक इंसान की बात नहीं है, एक कंट्री की बात नहीं है, ये अर्थ की बात है। And we are actually the, we put our voice collectively, taking the voice of such people who are impacted by this climate change. इसलिए हमारा, हमारा होना वहां बहुत जरूरी है। This is, this is our, our day and this is like our voice that should go there. इसीलिए जो छोटे-छोटे कंट्रीज होते हैं ना, वो इंडिया को बहुत मानते हैं। हाँ, क्या, क्या कंट्री है वो, इसलिए मानते हैं क्योंकि उनको पता है कि उनका जो संकट है वो हम समझ सकते हैं। भाई देखिए, हमने हमारा इतिहास इतना लंबा चौड़ा है कि हमने सब देखा है, तो हम चीजों को एक्सपीरियंस के साथ देखते हैं, समझते हैं। अभी चाइना का भी ठीक है इतिहास है, परंतु उनका इतिहास आप पढ़ेंगे भी तो आपको लगेगा कि यार ठीक है, like they were never patient about anything, चीजें तो उनको खराब करनी होती है, तो चीजें खराब कर रहे हैं वो। They were the ones who deteriorated the relationship with the country of India. अगर वो सही से रखते तो आज बहुत अच्छा चल रहा होता। तो जाके आर्कटिक तबाह करने में लगे हुए हैं चाइना। इसलिए द ग्लोबल कंसेंसस इज कि प्लीज वेट, थोड़ा सब्र रखिए, पिघलेगा तो रास्ता मिल ही जाएगा, चल लीजिएगा, अभी आप सब्र रखिए। That, that, that was about Ottawa declaration and that was about कि उनको कितना कष्ट है इस बात से। अच्छा, the Arctic Council does not prohibit the commercial exploitation of the resources in the Arctic. ये बहुत जबरदस्त बात है। ये आर्कटिक काउंसिल प्रोहिबिट नहीं करता है कि आप कमर्शियल एक्सप्लॉइटेशन मत करो। ये क्या करता है? ये बोलता है it only seeks to ensure that it is done in a sustainable manner without harming the interest of local populations and in conformity with the local environment. बोला आपको कमर्शियल एक्सप्लॉइटेशन करना है, करो, we don't stop you, but you should not do this in a manner that is going to change the topography, going to change the equations, the nature of this place, the environment of this place. Please do not do that. If you do that, we'll stop you. ये खाली इतना बोलता है। आप कमर्शियल एक्सप्लॉइटेशन के नाम पे तो आप समझ ही सकते हैं क्या क्या हो सकता है। कौन मानेगा? चाइना मानेगा? जो बर्फ तोड़ने में लगा हुआ वो कहां से मानने बैठेगा? So the people who are impatient, they are following their league to Arctic, और उनको सबको चाहिए। अच्छा, अब आर्कटिक में और क्या फायदा है? यहां पे एकदम हिडन रिसोर्स है ऑयल का।
जबरदस्त ऑयल है। क्यों होगा ऑयल? इतने सालों से सारा मरीन लाइफ जमा हुआ है, सब ऑयल बन चुका है वहां पे। तो सब लोगों को अपना अपना कार्विंग चाहिए कि मुझे भी ऑयल चाहिए, मैं पहले पहुंचूंगा तो मुझे पहले ऑयल मिलेगा। ये सब पहुंचे हुए हैं। ऑयल, नेचुरल गैस, जो इनको जो मिल जाए सब चलेगा, बस इनको आइस काटनी है वहां से, आइस नहीं देख सकते ये लोग। अब इंडिया इस मामले में बड़ा पेशेंट है। इंडिया बोला कि नहीं ठीक है, भी हमारे पास जितना रिसोर्स है हम उससे काम कर ही रहे हैं, और भी अभी रिसोर्स है, आप उतना जल्दी उसको तोड़ने में क्यों लगे हुए? So we had our own call and we are trying to do that. Plus ये याद रखिएगा, ये prelims का क्वेश्चन है, it does not prohibit the commercial exploitation. The Arctic region is very rich in minerals and oil and gas, ये हमें पता है, इसीलिए तो लोग पहुंच रहे हैं। और ये इन लोगों को यूएस और कनाडा इन सबको तो लगता ही है कि हमारे बगल में ही तो हमें दिक्कत नहीं है, सो they are already there. और एनर्जी अगर आप देखिए, एनर्जी की बात करेंगे तो कनाडा को ऐसे भी क्या दिक्कत है, उसका पर कैपिटा एनर्जी कंजम्पशन देखेंगे तो आपको जलन होने लगेगी कि हमारे यहाँ तो पर कैपिटा कंजम्पशन क्या है, उनके यहाँ कितना किलोवाट आवर वो जलाते हैं आप समझ सकते हैं पर कैपिटा। उनको कोई फर्क नहीं पड़ता, पंखा चल रहा है, पंखा तो खैर क्या ही चलेगा उनके यहाँ, वो तो अपना वो हीटर्स ही लगाए रखते हैं, पंखा तो नहीं होगा क्या, but they would just run up everything, उनको चलता रहेगा, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता है। हमारे यहाँ पर कैपिटा हमें बहुत टेंशन है इस चीज की, हमारे यहाँ पर कैपिटा कंजम्पशन हो ही नहीं पा रहा है, but still we are patient. उनके पास अब होने के बाद भी पेशेंट नहीं है। So this, this is about, no one owns it, no one owns it, it's a council to just increase the coordination. कोई ओन नहीं करता है, ये सब अपने अपने कंट्रीज ही है, वहां आप देखेंगे तो सारे कंट्रीज ही हैं, ये बस एक काउंसिल बनाए हैं ताकि चीजों को एक कंसेंसस से सॉल्व कर सके, ठीक है। तो कोई ऐसा नहीं है कि ओन, सो सारी कंट्रीज तो अपना ही टेरिटरी हो तो ओन कर ही रही है, पर आर्कटिक ऐसा बोले कि कोई ओन करता है तो ये सारे काउंसिल बनाए हैं इंटरेक्शन बढ़ाने के लिए, ठीक है। So that would be all from my side today. Ottawa declaration, ऐसे ही सारे चीज हम करते रहेंगे आपके सामने। फिर से एक बार आप देख लीजिएगा इसको, आर्कटिक सर्कल है हमारा, चल रहा है बहुत अच्छे से। तो अब ये सारी कंट्रीज है, ये इन्हीं का है, ये पूरा आपका आर्कटिक ओशन है, ये तो अपना अपना जगह बनाएंगे ये लोग। डन। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। मिलते हैं आज दिन में भी, आज स्पेशल क्लास है, आज तीन बजे ही है, तो सब लोग तीन बजे पहुंच जाइएगा। We are having a special class on this, और देखते हैं फिर कैसे क्या हम लोग करते हैं। और आगे आज ये होगा session, आ जाइएगा सब लोग। और ये बहुत अच्छा ऑफर चल रहा है, अगर किसी को भी जीएस प्लस ऑप्शन लेना है, इससे अच्छा रेट नहीं मिलने वाला। I am saying five eight five two seven, fifteen percent off है। CMC is the code that you can use, five eight five two seven is the price. और कॉम्बैट हो रहा है, बहुत गौर से सुनिएगा, कॉम्बैट देना है सबको, कॉम्बैट दीजिएगा जरूर। कॉम्बैट देने से आपका प्रैक्टिस बढ़ता रहेगा।
माइक्रोप्लास्टिक्स बिल्कुल सही है एसटी साहब, आपने सही बोला एकदम, माइक्रोप्लास्टिक्स मिला था। माइक्रोप्लास्टिक्स के ऊपर एक session करेंगे हम लोग, garbage patch of Pacific Ocean, microplastics in this environmental deterioration thing, ये हम लोग करेंगे बहुत अच्छे से। Thank you so much, I will do this. ये कॉम्बैट होने वाला है, अभी सब कुछ छोड़ के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए, अभी रजिस्टर कर लीजिए, क्योंकि आप करेंगे नहीं, हमको पता है। अभी रजिस्टर करिए जाके सब लोग, ये दे दीजिएगा। आप कितना, आपको एक घंटा देना है, पचास क्वेश्चन है, CMC रेफरल कोड डाल दीजिएगा ताकि आपका स्कोर हमारे साथ मिल सके, शेयर हो सके। ये अभी कर लीजिए, कल का समय नहीं मिलेगा। You are going to get lot of prizes also, but more than this अपना रैंक देखिए यार, बार बार इंप्रूव करना है अपने रैंक को, तभी कॉम्पिटिटिव फीलिंग आएगी। और ये बैचेस कल से स्टार्ट हुए थे, आप लोग अगर लिए होंगे पार्ट तो आज सुबह एक क्लास हुआ है आठ बजे, आप उसका लाभ ले सकते हैं। Plus I would say we are upgrading our app so that you can have a new learning experience. हमारे करंट अफेयर्स टेस्ट चलता है पाथफाइंडर वाला सैटरडे को पांच बजे, इसका भी आप लाभ ले सकते हैं। Plus we have this articulate magazine, very important, इससे नोट्स बनाने का चालू कर दीजिए। And this is the doubt sessions that we have. आज पांच बजे देख लीजिएगा, economy, environment, science and technology है, और आठ बजे आपका कल होगा polity, IR, current affairs. You can enroll in this also. Thank you so much. और निरंतरता ही सफलता की कुंजी है, जो निरंतर है वही सफल है। अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहिएगा, और कोई भी तकलीफ हो तो I am there for you. ठीक है, thank you so much, take care, जय हिंद, अपना ध्यान रखिएगा, बाय।